हेलो फ्रेंड्स, कैसे हाल है? आई होप सब अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज मैं लेकर आया हूँ आपके लिए अस्तर वाला Suit Cutting किस तरीके से करना चाहिए। चलिए फ्रेंड्स, जो भी हमारे चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ऑन रखें। और इस तरीके से हमें पहले अस्तर को एक साइड से बिछा लेना है, हमें फोल्ड कर कर डबल कर लेना है। चलिए नीचे हम पहले लगाएंगे बॉर्डर का निशान, अच्छे तरीके से निशान लगा लेंगे अस्तर का इकसार कर कर। चलिए बॉर्डर का निशान हमारा लगकर तैयार हो चुका है। और इसमें जो हमारी लंबाई आएगी, जो तैयार आएगी सूट की दो इंच ऊपर रहेगी ये अस्तर। इकतालीस अस्तर की हमारी लंबाई है और सवा यानी कि साढ़े छः इंच का हमने इसका रखा मुड्डा, चौदह इंच की हो जाएगी हमारी कमर। और हिप जो तैयार हमारी आएगी मैं आपको दिखा देता हूँ, इक्कीस इंच तैयार आ जाएगी। हमें इस तरीके से तीनों निशान लगा लेने हैं। हमने जो नाप लिया है बिल्कुल फिक्स लिया है, इसमें तीन इंच का लूज़ हम देकर तैयार नाप आपको बिल्कुल लिख कर दिखाएंगे। चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर हम देंगे तीन इंच का लूज़ और जो फिक्स हमारा नाप आएगा बिल्कुल तैयार जहाँ पर हमें जोड़ना है वो हम नाप आपको लिख कर दिखाएंगे। पौने बाईस यानी कि पौने बाईस आया है, यहाँ पर रखेंगे दो इंच का लूज़। और जो दो इंच का लूज़ तैयार नाप जो हमारा आएगा दो इंच का लूज़ देकर बिल्कुल प्रॉपर तरीके से हम यहाँ पर रखेंगे साढ़े उन्नीस जो हमारा तैयार नाप आया है। यहाँ पर भी हम दो इंच का लूज़ देंगे और तैयार नाप आपको लिख कर दिखाएंगे। और जो तैयार नाप हमारा आएगा उसी हम तैयार नाप पर जोड़ेंगे। साढ़े बाईस आया तो नीचे से हम दामन तेईस रखेंगे। इस तरीके से बिल्कुल फिटे से हम सीधा निशान लगा लेंगे। और इसी तरीके से हमें एक्स्ट्रा कपड़े के भी निशान लगा लेने हैं। और यहाँ पर हम लगाएंगे फुल सेक पट्टी, किस तरीके से लगानी मैं आपको दिखा देता हूँ। इस तरीके से हमें सेक पट्टी लगा लेनी है, हल्का सा इसका राउंड इस तरीके से हम रख लेंगे जिससे कि भारी साइज़ में होता है। और इस तरीके से फुल सेक पट्टी पलट कर लगा लेंगे। जो भारी साइज़ में होता है, जो चेस्ट हमारी होती है थोड़ी नीचे से ज़्यादा होती है, ऊपर से होती है कम। तो हमने निशान लगाकर कटिंग कर लेनी है। पौने तीन इंच की ब्रोडिंग हमने रखी है और साढ़े बारह इंची का हम रखेंगे तीरा। ऊपर निशान लगाया हमने और नीचे भी निशान इसी तरीके से लगा लेना है। और हमारी जो गोलाई आएगी सूट की मुड्ढे की वो अच्छी तरीके से आ जाएगी। इस तरीके से पीछे घोटा लेंगे, दो सूत हम इसकी कंधी गिरा लेंगे। गोलाई करेंगे फ्रेंड्स अच्छी तरीके से। सबसे मेन चीज़ हमारी गोलाई। अगर गोलाई आपकी अच्छी तरीके से आ जाएगी कटिंग होने में तो आपका मुड्ढा भी बहुत अच्छी तरीके से फिनिशिंग में आ जाएगा। चलिए मैं आपको गोलाई नाप कर दिखा देता हूँ। साढ़े नौ इंच की गोलाई बिल्कुल हमारी अच्छी तरीके से आ रही है और इसकी हम कटिंग करेंगे। जो हमने निशान लगाए थे गोलाई के उसी पर हम कटिंग करेंगे अच्छी तरीके से। फ्रेंड्स जो हमारा जो मुड्ढा है वो अच्छी तरीके से कटिंग हो जाएगा तो आपकी फिटिंग भी बहुत अच्छी तरीके से आएगी, यानी कि तख्ती आपकी बिल्कुल साफ आ जाएगी।
चलिए आठ इंची गला हमारा आगे का है और साढ़े सात पीछे का है। और इस तरीके से हम मुड्ढा बैक का कटिंग कर लेंगे। देखिए हमारी तख्ती आ रही है पंद्रह इंच की, तख्ती बिल्कुल परफेक्ट आ रही है। और हमने आधे इंच छोड़ कर कटिंग करा, इस तरीके से कटिंग कर लेना। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ से मुड्ढा हम गोलाई में कटिंग करेंगे, जैसे हमने निशान लगाया था, दोनों इकसार कटिंग करेंगे हम और फिर नीचे तक हम इकसार ही कटिंग कर लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, बैक और सामना यानी कि अच्छी तरीके से सूट हमारा ये सूट की हमारी इस तरीके से कटिंग हो चुकी है। सबसे मेन चीज़ है, आप इस तरीके से निशान लगा लीजिए और आपको बनाने में बहुत आसानी होगी। चलिए अब इसका हम बिल्कुल बीच कर कर आपको दिखाएंगे। जो हमारी लंबाई है वो बयालीस इंच की तैयार है और बयालीस इंच में हम आधा इंच फालतू रखेंगे। पहले इसके हम ऊपर से यानी कि कपड़े की कटिंग करेंगे जितना हमें चाहिए। चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ, निशान लगाकर हम कटिंग कर लेंगे। इस तरीके से हमें निशान लगा लेना है और इसकी हम फिर कपड़े की कटिंग कर कर लंबाई का निशान लगाएंगे। बयालीस हमारी लंबाई है, आधा इंच हम एक्स्ट्रा रखेंगे और नीचे हम दामन का यानी कि हमारी जो पट्टी आ रही है नीचे, ये कटी हुई है साइड में जो आपको चमक रही होगी। और इस तरीके से हमने दो इंची का निशान लगा लिया है और हमने अस्तर को ऊपर रख लिया है कपड़े के। और इस तरीके से हमें कटिंग कर लेनी है। अस्तर जो रहता है हमारा करीब करीब डेढ़ दो इंची ऊंचा रहता है और इस तरीके से हमें कम से कम आधा इंच कपड़ा छोड़कर कटिंग कर लेनी है। देखिए फ्रेंड्स, अच्छी तरीके से हमारी ये कटिंग हो चुकी है और साइड से भी हम छोड़कर कटिंग करेंगे। और सबसे मेन चीज़ मैंने आपको बताई थी, निशान लगा लेने हैं जो आपको अच्छा तरीके से सूट बनाना है। इस तरीके से हमें निशान लगाकर तैयार रख लेना है। और बैग भी हमने बिछा ली है और बैग की भी हम उसी आधार पर कटिंग करेंगे, लंबाई नाप कर और हम कटिंग कर लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, जो हमने कपड़ा पहले छोड़ा था यानी कि सामने जो कटिंग करा था उसी आधार पर कपड़ा छोड़कर हम नीचे तक कटिंग कर लेंगे। और इस तरीके से निशान लगाना मत भूलना कतई भी, क्योंकि आपको बनाने में बहुत आसानी होगी। चलिए फ्रेंड्स, ये हमारी बाजू हो चुकी है। बाजू हमें इस तरीके से कटिंग कर लेनी है। साढ़े सत्रह बाजू है, आधा इंच हमने रखा एक्स्ट्रा और नीचे हम निशान लगा लेंगे डेढ़ इंची का। और जो हमारी बाजू तैयार रहेंगी दस इंची की तैयार बाजू रहेंगी। और इस तरीके से हमें निशान लगा लेने हैं फिटे से। और हम मुड्ढा गिराएंगे, तीन इंची मुड्ढा गिरा लेंगे। चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। इस तरीके से हमें तीन इंची का मुड्ढा गिरा लेना है और फिर इसकी गोलाई कर कर बिल्कुल सीधी कटिंग करेंगे पहले हम, क्योंकि इसमें कपड़ा कम है और इसकी बाजू हम जोड़ जोड़ के लेंगे। इस तरीके से हमें फुल से एक पट्टी लगा लेनी है और गोलाई कर लेंगे हम अच्छी तरीके से। और इसमें हम एक्स्ट्रा कपड़ा भी कटिंग करेंगे, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा अच्छी तरीके से किस तरीके से हमें कपड़ा कटिंग करना है। देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से हमें कटिंग कर लेना है जहाँ तक हमें कपड़ा चाहिए। ये हमारी बाजू कटिंग हो चुकी है अच्छी।